नमस्कार, स्वागत है आपका एक और नए video में। दोस्तों, इस video में मैं आपको union bank की u token service को डिसेबल करना बताऊंगा। सर्विस को डिसेबल करने से पहले आपको ये बताते हैं u token service क्या होती है। U token service OTP की तरह ही काम करती है। जिस तरह किसी भी ऑनलाइन ट्रांजैक्शन को कंप्लीट करने के लिए ओटीपी एंटर करना होता है, ठीक उसी तरह इंटरनेट बैंकिंग से ट्रांजैक्शन करने पर u token एंटर करना होता है। अब बहुत से लोगों के मन में सवाल हो सकता है कि क्या बिना u token के इंटरनेट बैंकिंग से ट्रांजैक्शन नहीं किया जा सकता? इसका जवाब है बिल्कुल किया जा सकता है। U token service तभी काम करती है जब आप इसे इनेबल करते हैं। जब तक आप इसे इनेबल नहीं करेंगे तब तक आप बिना u token के इंटरनेट बैंकिंग से ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। चलिए अब आपको u token service को डिसेबल करना बताते हैं। अगर आपने u token service को एक्टिवेट कर लिया है तो जब भी आप इंटरनेट बैंकिंग से ट्रांजैक्शन करेंगे तो आपको हर बार u token एंटर करना होगा। U token service को डिसेबल करने के लिए ब्राउज़र में सर्च करें union bank internet banking. Search करने पर आपको स्क्रीन पर कुछ लिंक्स दिखाई देंगे। आपको फर्स्ट लिंक पर क्लिक करना है। अब आपको user id, पासवर्ड और कैप्चा एंटर करके लॉगिन बटन पर क्लिक करना है। लॉगिन करने के बाद आप पासवर्ड मैनेजमेंट टैब पर कर्सर लाएं। यहाँ पर आपको u token के सामने दो ऑप्शन शो होंगे, u token registration और इनेबल u token. आपको second option enable u token पर क्लिक करना है। इस स्क्रीन पर आपको नो को सेलेक्ट करके कंटिन्यू बटन पर क्लिक करना है। अब आपको u token एंटर करके कंफर्म बटन पर क्लिक करना होगा। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें, अगर आप u token ऐप से लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं तो इसका मतलब है u token service लॉक हो गई है। लॉगिन पिन रीसेट करने के बाद भी अगर आप ऐप से लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं तो आपके पास दो ऑप्शन है जिससे आप u token service को अनलॉक कर सकते हैं। नंबर वन, आप ब्रांच के जरिए u token service को अनलॉक करवा सकते हैं। नंबर टू, आप ईमेल के जरिए भी u token service को अनलॉक करवा सकते हैं। चलिए आपको ईमेल आईडी बताते हैं और ईमेल में आपको क्या लिखना है वो भी बताते हैं। ईमेल में आपको लिखना है, dear sir madam, I have activated U token service but unfortunately U token service is locked, please unlock U token service, my account details below.
अकाउंट डिटेल्स में आपको अपना नाम, bank account number, registered mobile number और u token user id लिखना है। ईमेल करने के बाद एक से दो दिन में आपको एक ईमेल रिसीव होगा। चलिए मैं आपको ईमेल भी दिखा देता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं, बैंक ने हमें एक ईमेल भेजा है जिसमें बताया गया है आपकी user id अनलॉक कर दी गई है। अगर आपको u token service को अनलॉक कराना है तो आप स्क्रीन पर दिख रही ईमेल आईडी का यूज़ कर सकते हैं। चलिए u token एंटर करके u token service को डिसेबल करते हैं। आप देख सकते हैं हमने सक्सेसफुली u token service को डिसेबल कर लिया है। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें।